नमस्का गुस्तू के रीड़ेस चाहिए मैं नहीं दर्म और आप देगर में चैनल के रीड़ेस चाहिए सब्सक्राइब कर लो बेल आइकर को जरूर प्रेस करो ता कि हर वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे आज की वीडियो में हम कमाल के टॉपिक के बात करेंगे कि best career option after B.Tech B.Tech करने के बाद best career option कहां कहां हो सकता है, कौन सी ब्रांच का हो सकता है या overall ब्रांच के बारे में हम बात करेंगे इस पूरे वीडियो में देखो अगर आप engineering करते हो पहले एक time था कि engineering करने के बाद campus placement हो जाता था 100% क्योंकि बहुत कम लोग engineering करने जाते थे और जरूरत जाते होती थी लेकिन अभी current time में scenario पूरा change हो गया चाहे आप government college से पढ़ ले चाहे कहीं से भी पढ़ ले लेकिन आपको specialization जरूरी भले आप ब्रांच में specialization कर रहे हैं लेकिन उसके बाद भी बहुत सारी चीज़े requirement होती है जो लोगों का campus placement हो जाता है वो लोग सुछते हैं कि बहुत सारे लोग के मन में होगा campus placement हो गया चलब बहुत अच्छी बात है लेकिन बहुत सारी ऐसी company прямione से उठाकर टो लेके जाती है आपको placement करके लेके जाती है याँ बट केंपस प्लीस्मेंट के बाद वो सारी companies क्या आति हैं को चार महिने जितने भी मन्त का होता है ट्रेनिंग के बाद फिर फ्लोर पे आपको लेकर के आती है अन रोल लेकिल अगर बता दे आपका कैंपस फ्लेश्मेंट नहीं हुआ है तो उसके बाद को क्यारियर ऑपसन क्या हो सकते हैं पहला मेरे इसाब से अगर आप Engineering field में हो तो आगर आप Teaching में इंट्रस्टेद हो तो B.Tech में Teaching कर सकते हो Polytechnic में जा सकते हों करींट ता आप m tech कर सकते हो या तीसरा career option आप MBA कर सकते हो अगर interested हो तो उसके अलाबा जो बेस्ट career option है कि private industry में आप आना चाहते हो तो अगर campus placement नहीं हुआ है तो career option यह कि कि किसी भी चीज में specialization ले ले जैसे अगर mechanical में है तो autocad कर लो तूई प्रोई जो भी है इसके बाद अगर आप electronics और telecom में तो किसी company में इंटरंशिप कर लें उसके अलाम अगर software industry में है तो भी बहुत सारे software development से लेके app development बहुत सारे course है उन में से कोई कर लो वो best होगा आपके लिए तो private industry में आके कुछ न कुछ training या इंटरंशिप आपको करना पड़ेगा sector की जो company है जैसे एंटी पीसी बीचेल यहां पर भी जा सकते हो अच्छा करियर ऑप्शन है बट उसके लिए बहुत हार्ट वर्क की जुरूत है आपको get clear करना पड़ेगा crack करना पड़ेगा अच्छे खासे नंबरों के साथ होगी उसके अलामा IS है Indian Engineering Services है कि IS बन सकते हो IS के लिए भी बहुत अच्छा option है IES भी बन सकते हो इंजिनिंग करने बाद अब तो बहुत जादे IS officers जो है इंजिनिंग के बाद ही बन रहे हैं सबसे जादे इंजिनिंग स्टुटेंट आई बीपिस क्रेक कर रहे हैं SBI का हो गया कोई भी नॉन टेक एक्जाम हो इंजिनिंग स्टुटेंट उसमें भी इलिजबल होते हैं आप लोगों को पता होना चाहिए जिन लों को नहीं पता है वो जान ले और आप इंडिन आर्म सब्सक्राइब बताया है अगर आपको लगता है बहुत सारी आसी ब्राइग इसमें करियर ओप्सन डिफरेंट दिफरेंट होते हैं से एक डिजिटल मार्केटिंग है उसमें बहुत अच्छा करियर ओप्सन मना सकते हो आप wave में जा सकते हो development field में उसमें भी बहुत अच्छा career option बना सकते हो digital की दुनिया है जिस तरह से हम लोग IT field में काम करते हैं तो IT software engineer भी बन सकते हो Google और Microsoft जैसी company के साथ भी जूड़के काम कर सकते हैं तो बहुत career option है आपको think करना है दिमाग से सोचना है सूचने के बाद उसको apply करना कि मुझे जाना कहा है एक particular specialization लीजिए हर जगा हाथ पैर मत मारिए एक specialization लीजिए और उसी floor में आगे बढ़ेए जरूर आपको सफलता मिलेगी तो बस इस वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छी लगी हो तो like, share, comment कर दो और आप लोग और क्या career option हो सकते, comment में आप इन दूसरे साथ जरूर शेयर करें और बताएं भी कि क्या-क्या और career option बीटे के बाद हो सकता है और ऐसा आप लोग करेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा थैंक यू, जैहिन, नमस्कार दोस्तो